नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग क्लास 11th का 11th F exercise का क्वेश्चन नंबर 12 से करने जा रहे हैं। पिछले वीडियो में दोस्तों हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 तक देख लेते थे, यदि आप लोग नहीं देखे हो तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि पहले उस वीडियो को जाकर देखें, तभी एक्सरसाइज आप लोग को अच्छा से समझ में आएगा। इसमें क्या कह रहा है कि in an A P the pth term is Q. क्या कह रहा है दोस्तों, कोई ए पी है जिसका पी एथ टर्म क्या दिया गया, क्यू दिया गया है, and P plus Q th term क्या दिया गया, जीरो दिया गया है। तो हम लोग को शो करना है कि देन क्यू एथ टर्म क्या होगा, उसका क्यू होगा। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए हम लोग फर्स्ट टर्म में कॉमन डिफरेंस तो दिया नहीं गया है, तो सबसे पहले इसको हम लोग लेट कर लेंगे। लिखेंगे let A be the first term and T be the common difference. Okay, अब देखिए हम लोग क्या करा कि पी एथ टर्म क्या दिया, क्यू दिया गया। देखिए यहाँ पे देखेंगे according to question pth term जो है, पी एथ टर्म हम लोग क्या दिया, क्यू दिया गया है। तो पी एथ टर्म का मतलब क्या हो गया, टी पी, इसका वैल्यू क्यू दिया गया है। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे जिस तरह से हम लोग जानते हैं कि टी एन का फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D. तो यहाँ पे एन के जगह भी तो पी रिप्लेस करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, A plus P minus one into D. तो पी एथ टर्म का मतलब हो गया A plus P minus one into D. Okay, इसके जगह हम लिख देंगे यहाँ पे A plus P minus one into D. ये इक्वेशन हो गया 1। ओके, एंड देखिए एंड हम लोग कह रहा है कि P plus Q th term क्या दिया गया, जीरो दिया गया। दोस्तों देखिए यहाँ पे P plus Q th term का P plus Q th term ये जीरो दिया गया, इसका मतलब क्या हो गया, ये टी, और यहाँ पे एन के जगह पे क्या हो गया, पी प्लस क्यू हो जाएगा, इक्वल टू कितना, जीरो। अब T of P plus Q का मतलब क्या हो गया, A plus P plus Q minus one into D equal to zero. Okay, तो ये दोस्तों हम लोग हो गया इक्वेशन 2 हो गया। ओके, अब देखिए हम लोग को शो करना है, यहाँ लिखेंगे टू शो क्यू एथ टर्म कितना, जीरो। क्यू एथ टर्म का मतलब क्या हो गया, T Q sorry Q th term हम लोगों को शो करना क्या है, क्यू है। ओके, तो टी क्यू क्यू एथ टर्म मतलब क्या हो, टी क्यू, इसको हम लोग शो करना है क्यू है। तो टी क्यू को हम लोग क्या ले सकते हैं बताइए, इसे ले सकते हैं A plus Q minus one into में Q, sorry A plus Q minus one into D equal to Q. ये हम लोगों को शो करना है कि इसका वैल्यू क्या होगा, क्यू के इक्वल होगा। ओके, देखिए आगे क्या करेंगे, देखिए दोस्तों इससे आगे देखिए यहाँ पे, यहाँ पर दोस्तों जो इक्वेशन वन है हम लोग थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है कि ए देखिए यहाँ पे पी एथ टर्म क्या है, क्यू है, तो यहाँ पे इक्वल टू में यहाँ पे क्यू छूट गया है। ओके, साथ में यहाँ पर दोस्तों देखिए यहाँ पे हम लोग क्यू एथ टर्म को हम लोग क्या करना है, पी प्रूफ करना है। ये दोस्तों क्वेश्चन में मिस्टेक से लिख दिए हैं, क्यू एथ टर्म को हम लोग क्या करना है, पी शो करना है। ओके, अब देखिए इस दोनों इक्वेशन को हम लोग सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ पर हम लोग लाना कितना है, ये पी लाना है। तो लिखेंगे on solving on solving equation one and two we get. तो देखिए जो हम लोग को पहला इक्वेशन है ये हम लोगों को है a plus p minus one into d equal to है क्यू, और दूसरा इक्वेशन है ये है ए प्लस ये है p plus q minus one into d equal to zero. इस दोनों इक्वेशन को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो देखिए ए तो सेम है यहाँ पे, तो साइन चेंज होगा यहाँ पे, क्योंकि ए और ए का साइन क्या है, सेम है, तो जब सेम साइन होता है क्या होता है, साइन चेंज करेंगे, तो ये माइनस ये माइनस ये कैंसिल हो जाएगा। तो ये होगा दिस माइनस दिस, तो लिखिए इसको p minus one into d minus ये हो जाएगा p plus q minus one into में d equal to q minus zero क्या होगा, क्यू ही हो जाएगा। आगे देखिए इसको सॉल्व कीजिए, तो ये हो जाएगा हम लोगों को डी से मल्टीप्लाई करें तो हो जाएगा P D minus D, minus इसको मल्टीप्लाई करें तो हो जाएगा minus P D, minus plus हो जाएगा माइनस क्यू डी, और ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस ये हो जाएगा डी इक्वल टू क्यू हो जाएगा। देखिए प्लस डी से माइनस डी कैंसिल हो जाएगा, माइनस पी डी से प्लस पी डी कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे हम लोग देखिए बचा क्या, minus q d equal to हो जाएगा क्यू। तो यहाँ से डी का वैल्यू निकालेंगे तो जाएगा क्यू अपॉन में माइनस क्यू, ये कैंसिल होके आ जाएगा हम लोग क्यू का वैल्यू कितना आ जाएगा माइनस वन। ओके, अब इस क्यू का वैल्यू हम लोग क्या करेंगे, पुट कर देंगे किसी भी इक्वेशन में। तो लिखेंगे put put q equal to minus one in equation one. देखिए जो हम लोग को पहला इक्वेशन है ये था हम लोगों को a plus p minus one into d equal to क्या था, क्यू था। तो यहाँ डी का वैल्यू रखिए माइनस, सॉरी दोस्तों यहाँ पर देखिए डी का वैल्यू है ये d equal to minus one. Okay, तो ये हो जाएगा a plus p minus one into d की जगह minus one equal to q. इसको सॉल्व कीजिए तो देखिए ये हो जाएगा ए माइनस को मल्टीप्लाई करें तो हो जाएगा माइनस पी, और ये हो जाएगा हम लोगों को minus minus plus one equal to q. तो यहाँ से ए का वैल्यू निकालेंगे तो ये हो जाएगा क्यू माइनस पी को उधर शिफ्ट कीजिए तो प्लस पी, और प्लस वन को उधर शिफ्ट करें तो क्या हो जाएगा माइनस वन। तो ए का वैल्यू हम लोगों को ये आ गया। अब दोस्तों हम लोग को ए और डी का वैल्यू पता चल गया, तो हम लोग आराम से टी क्यू का वैल्यू निकाल सकते हैं। क्यों टी क्यू का वैल्यू देखिए हम लोग प्रूफ करना था A plus Q minus one to D equal to P, इसमें हम लोग रख देंगे ए और डी का वैल्यू तो फाइनल हम लोगों का आंसर आ जाएगा। देखिए नेक्स्ट पेज में से क्या रिजल्ट आता है। देखिए हम लोग शो करने के लिए कह रहा था कि टी क्यू का वैल्यू पी लाना है, तो टी क्यू का मतलब क्या हो, A plus Q minus one to D equal to हम लोग पी लाना है। ए का वैल्यू पिछले पेज से हम लोग ये आया है और डी का वैल्यू हम लोग को ये है, दोनों वैल्यू पुट करेंगे तो हम लोग को आ जाएगा। यहाँ पे एल एच एस से हम लोग आते हैं, एल एच एस में क्या है, A plus Q minus one into D. तो रखिए वैल्यू, ए का वैल्यू क्या है, Q plus P minus one plus ये हो जाएगा क्यू माइनस वन और डी के जगह पे माइनस वन, तो हो जाएगा Q plus P minus one, minus को मल्टीप्लाई करें तो हो जाएगा minus Q plus one. Okay, अब यहाँ से ब्रैकेट ओपन करते हैं तो ये हो जाएगा Q plus P minus one minus Q plus one. देखिए ये प्लस वन से माइनस वन कैंसिल, ये माइनस क्यू से प्लस क्यू कैंसिल, तो ये हो गया पी। तो देखिए हम लोग शो क्या करना था कि A plus Q minus one D का वैल्यू कितना है, पी शो करना था। तो ये दोस्तों हम लोगों को आर एच एस आ गया, तो लिखेंगे since L H S equal to R H S hence proved. I hope दोस्तों ये क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 13। देखिए दोस्तों 13 में क्वेश्चन में कह रहा है कि if three plus five plus seven plus nine plus dot up to thirty five terms upon five plus eight plus eleven plus dot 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 up to N terms का वैल्यू कितना दिया, सेवन दिया गया। तो हम लोग का बताइए कि एन का वैल्यू क्या होगा। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पे जो पहला सीरीज हम लोगों को दिया गया इसमें फर्स्ट टर्म कितना है ए, यहाँ पे लिखिए न्यूमरेटर के लिए, न्यूमरेटर के लिए ए का वैल्यू कितना है थ्री, हम लोग इस सीरीज का बात कर रहे हैं। डी कितना है ये टू है, और एन का वैल्यू कितना है थर्टी फाइव, क्योंकि थर्टी फाइव टर्म्स तक का सम कर रहा है रेशियो। यहाँ पे कितना दिया गया ए का वैल्यू डिनोमिनेटर में, ए का वैल्यू कितना है फाइव, डी कितना है थ्री, और एन के जगह पे यहाँ पे एन ही है। तो दोनों का सम ऑफ एन टर्म्स का रेशियो कितना दिया गया, सेवन दिया गया है। तो हम लोग जानते हैं एस एन इक्वल टू क्या होता है, N upon two into two A plus N minus one into D. तो यहाँ पे एन कितना है थर्टी फाइव, तो thirty five by two into two A plus N minus one यानी कि thirty five minus one into D, D का वैल्यू कितना है टू, ओके अपॉन में ये हो जाएगा नीचे वाला का डिनोमिनेटर एन बाई टू यानी कि एन की जगह एन ही है, टू ए, ए की जगह five plus N minus one into D, D का वैल्यू कितना है थ्री, इसका वैल्यू कितना दिया गया सेवन दिया गया। अब इसको सॉल्व कीजिए, यहाँ से एन का वैल्यू आ जाएगा। यहाँ पे देखिए ये टू से टू यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा थर्टी फाइव, ये हो जाएगा हम लोगों को सिक्स प्लस यहाँ पर हो जाएगा थर्टी फोर इंटू में हो जाएगा टू अपॉन में ये हो जाएगा हम लोगों को एन, ये हो जाएगा टेन प्लस ये हो जाएगा हम लोगों को three n minus three equal to seven. आगे देखिए, अब देखिए यहाँ पे हो जाएगा थर्टी फाइव, ये हो जाएगा सिक्स प्लस ये हो जाएगा टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स अपॉन में ये हो जाएगा एन, ये हो जाएगा टेन माइनस थ्री हो जाएगा seven plus three n equal to seven. आगे देखिए, अब यहाँ पे इस चीज़ को मल्टीप्लाई कीजिए, सिक्स फाइव जा हो गया थर्टी और सिक्स थ्री जा एटीन और थ्री हो गया ट्वेंटी वन। ओके, या इसको ऐसे ही लिखिए थर्टी फाइव इंटू इसको ऐड कर दीजिए, तो ये हो जाएगा एट और सिक्स हो गया फोर्टीन, एट सिक्स हो गया फोर्टीन, सिक्स वन हो जाएगा सेवन, अपॉन में ये हो जाएगा seven n plus three n square. इस एन से क्या है दोनों को मल्टीप्लाई कर दिए इक्वल टू सेवन। आगे देखिए, अब इस दोनों को हम लोग क्या करें मल्टीप्लाई कर लेंगे। अब देखिए इससे आगे इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा रिजल्ट। अब देखिए इस चीज़ को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा हम लोग को टू फाइव नाइन जीरो, इस चीज़ को मल्टीप्लाई करेंगे तो अपॉन में हो जाएगा seven n plus three n square equal to seven. अब इसको हम लोग क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे। ओके, देखिए यहाँ पे ये हो जाएगा सेवन टाइम्स, देखिए सेवन टाइम्स हो जाएगा seven n plus three n square equal to two five nine zero. देखिए दोस्तों ये सेवन से यहाँ पे कैंसिल हो रहा है, इसको कैंसिल कर दीजिए, तो हो जाएगा सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन बचा फोर, सेवन सेवन जा सेवन फोर्टी नाइन जीरो। तो ये हो जाएगा हम लोगों को three n square plus seven n equal to three seventy. Okay, इसको इधर ले आइए, ये हो जाएगा three n square plus seven n minus three seventy equal to zero. तो यहाँ से दोस्तों हम लोगों को एक इक्वेशन मिल गया यहाँ पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन। और हम लोग इसको मिडिल टर्म स्प्लिट करके हम लोग क्या करेंगे, इसको एन का वैल्यू फाइंड कर लेंगे। देखिए नेक्स्ट पेज से क्या रिजल्ट आता है। देखिए दोस्तों पिछले पेज हम लोग ये इक्वेशन आया था three n square plus seven n minus three seventy. अब इसको मिडिल टर्म स्प्लिट करने के लिए इस चीज़ को हम लोग मल्टीप्लाई किया, दिया है वन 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 जीरो आया। इसका हम लोग क्या करिए प्राइम फैक्टराइजेशन निकाल निकाल लिए यहाँ पे। तो देखिए हम लोग यहाँ फैक्टर लगाएंगे, ऐसा दो नंबर ढूंढेंगे जिसको ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पे कितना आना चाहिए सेवन, और मल्टीप्लाई करने पे आना चाहिए कितना minus one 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 zero. Okay, क्योंकि माइनस प्लस से मल्टीप्लाई करेंगे तो minus one one zero one minus one one वन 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 जीरो और ये एन स्क्वायर आ जाएगा। ओके, तो देखिए फाइव थ्री जा फिफ्टीन इंटू टू थर्टी हो गया और ये हो गया थर्टी सेवन। थर्टी सेवन में से हम लोग थर्टी माइनस करेंगे तो हो जाएगा सेवन हो जाएगा। इसको लिख सकते हैं three n square plus three n square plus, देखिए थ्री एन स्क्वायर हो जाएगा और ये हो जाएगा minus thirty n plus thirty seven n minus three seventy equal to कितना हो जाएगा जीरो। थर्टी सेवन एन में से थर्टी एन जाएगा तो कितना हो जाएगा सेवन एन हो जाएगा। अब यहाँ से कॉमन ले लीजिए, थ्री एन यहाँ से कॉमन ले लेंगे तो हो जाएगा एन माइनस टेन हो जाएगा प्लस थर्टी सेवन यहाँ से कॉमन ले लेंगे तो हो जाएगा n minus ten equal to zero. तो देखिए एक आया हम लोगों को एन माइनस टेन और एक आया three n minus plus thirty seven equal to zero. Okay, अब आगे देखिए यहाँ पे तो लिखेंगे if n minus ten equal to zero, तो एन इक्वल टू क्या हो जाएगा टेन हो जाएगा। If three n plus thirty seven equal to zero, ये थ्री एन इक्वल टू हो जाएगा माइनस थर्टी सेवन, तो एन इक्वल टू हो जाएगा माइनस थर्टी सेवन अपॉन में थ्री। ये दोस्तों पॉसिबल नहीं होगा। ओके, तो एन का वैल्यू हम लोग यही हो गया। I hope दोस्तों ये क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। कहीं भी डाउट हो तो कमेंट जरिए पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे या मेरे पढ़ाने का तरीका दोस्तों आप लोग पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।